नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आज है 31 अगस्त, तो चलिए बिहार के 15 बड़ी खबरों के बारे में आगे इस वीडियो में जानते हैं। तो सभी फटाफट से कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं, और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में उसे जरूर पूछें और अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर करें। तो बिहार में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़ती ही जा रही है। अब तक कोरोना महामारी की संख्या एक लाख पैंतीस हजार तेरह हो चुकी है। बिहार में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 2078 मामले सामने आए हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में 9 लोगों की मौत भी हो चुकी है। अब तक कुल मरने वालों की संख्या 688 तक पहुंच गई है। राज्य में अब तक कुल एक लाख सत्रह हजार तीन सौ पाँच ठीक भी हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटों में बाईस सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। अगली बड़ी खबर बारिश को लेकर है। 15 सितंबर के बाद उत्तर बिहार के 19 जिलों में मध्य और तेज बारिश को लेकर हाई अलर्ट जारी किया गया है। पटना बंगाल की खाड़ी से आने वाली निम्न हवा के दबाव और अरब सागर के ऊपरी हिस्से में बनी चक्रवर्ती हवा भारत के मध्य शिफ्ट हो गई है। इसकी वजह से बिहार में मानसून कमजोर हो गया है। मौसम विभाग के मुताबिक 4 सितंबर के बाद फिर से निम्न हवा के दबाव क्षेत्र बिहार की तरफ आने का आसार है। इसके साथ मानसून की अक्षीय रेखा का भी झुकाव बिहार की तरफ होगा। ऐसे में उत्तर बिहार के 19 जिलों में मध्य और तेज बारिश के आसार है। मानसून का यह रुख 10 सितंबर के बाद पटना, गया, नालंदा, बेगूसराय, नवादा, मुजफ्फरपुर की तरफ आने की संभावना है। 15 सितंबर के बाद पूरे बिहार में तेज बारिश के आसार हैं। अगली बड़ी खबर, जेल से छुटकर जुलूस निकालने वाले राजद नेता एमएलसी रितलाल यादव सहित 12 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर उन पर केस दायर किया गया। शनिवार को जेल से छूटे राजद एमएलसी रितलाल यादव समेत 12 लोगों के खिलाफ दानापुर थाने में लॉकडाउन के उल्लंघन का केस दर्ज किया गया। इसके अलावा पुलिस ने 100 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। सीओ विदानंद ने दानापुर थाने में 12 लोगों के खिलाफ केस दर्ज कराया है। जेल से छुटने के बाद रितलाल यादव ने समर्थकों के साथ जुलूस निकाला था और इसमें 100 से ज़्यादा लोग शामिल हुए थे। वहीं अगली खबर, लालू यादव से मिलने गए राजद नेता विजेंद्र यादव समेत दो की सड़क हादसे में मौत हो गई। एक की हालत गंभीर बताई जा रही है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने रांची जा रहे राजद नेता विजेंद्र यादव समेत दो लोगों की सड़क हादसे में मौत हो गई। एक की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना हजारीबाग के बरही के पास हुई है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और परिजनों को फोन करके घटना की जानकारी दी है।
अगली खबर, राजद नेता तेज प्रताप यादव ने कहा कि बिहार के सभी दो सीटों पर होगा हमारा कब्जा, तेजस्वी सरकार बनने को बेकरार है जनता। उन्होंने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव में बिहार के सभी सीटों पर हमारा कब्जा होगा। महागठबंधन के सभी प्रत्याशी जीत का सेहरा पहनेंगे। बिहार की जनता चुनाव के लिए तैयार हो चुकी है और रिपोर्ट कार्ड तैयार कर लिया गया है। लोगों ने मन बना लिया है कि एनडीए सरकार को उखाड़ फेंकेंगे और तेजस्वी सरकार की युवा सरकार बनाएंगे। इस सवाल पर कि एनडीए ने 220 सीटों का दावा किया है, तेज प्रताप ने कहा कि हम सभी दो सीटें लेके आएंगे। जेई नीट की परीक्षा स्थगित करने की मांग को लेकर सड़क पर उतरा ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन, सरकार के खिलाफ जमकर की नारेबाजी। रविवार को पटना में ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन के कार्यकर्ता सड़क पर उतर आए। कार्यकर्ताओं का कहना है कि कोरोना काल में परीक्षा कराकर सरकार छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। सरकार को छात्रों के स्वास्थ्य की चिंता नहीं है। कार्यकर्ताओं ने सरकार से छह माह तक स्कूल फीस, रेंट और बिजली माफ करने की मांग की, साथ ही कमजोर संचालकों को आर्थिक मदद करने की अपील की। अगली बड़ी खबर सुशांत सिंह राजपूत आत्महत्या केस को लेकर है। रिया चक्रवर्ती से तीसरे दिन सीबीआई की मैराथन आठ घंटे की पूछताछ की गई। वहीं रिया के भाई शौविक चक्रवर्ती को सोमवार को फिर बुलाया गया। सुशांत सिंह राजपूत के केस की जांच कर रही सीबीआई की टीम लगातार तीसरे दिन रिया चक्रवर्ती और उनके भाई शौविक चक्रवर्ती से पूछताछ की। सीबीआई की टीम ने रिया चक्रवर्ती और शौविक को सोमवार को एक बार फिर से बुलाया है। बता दें कि बीते तीन दिनों में टीम ने रिया से करीब 26 घंटे की पूछताछ की है। टीम ने रविवार को रिया से करीब साढ़े आठ घंटे तक पूछताछ की। इससे पहले दो बार रिया से शुक्रवार को साढ़े दस घंटे और शनिवार को सात घंटे पूछताछ की जा चुकी है। वहीं अगली खबर, सुशांत केस में जांच के बाद ड्रग्स माफियाओं में दहशत फैल गई है। डर के मारे समुद्र में फेंक रहे हैं ड्रग्स। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में अब ड्रग्स कनेक्शन भी सामने आ रहा है। एनसीबी की टीम इस पूरे मामले की जांच कर रही है। दिल्ली एनसीबी के पांच अधिकारी मुंबई में जांच करने पहुंचे हैं और जैसे ही एनसीबी की जांच शुरू हुई है, मुंबई में ड्रग्स माफियाओं में दहशत फैल गई है। दरअसल जब से ड्रग्स को लेकर रिया की व्हाट्सएप चैट सामने आई है, उसके बाद से माफियाओं ने ड्रग्स को जलाना और उसे समुद्र में फेंकना शुरू कर दिया है। ये इनपुट नारकोटिक्स की टीम को जांच के दौरान मिला है। तो बिहार में 50 की उम्र पार कर चुके पुलिसकर्मियों को जबरन रिटायर करने वाला आदेश निरस्त कर दिया गया है। विरोध के बाद ये फैसला लिया गया। बिहार पुलिस मुख्यालय ने अपने उस आदेश को निरस्त कर दिया है जिसमें यह कहा गया था कि 50 की उम्र पार कर चुके पुलिसकर्मियों को जबरन रिटायर किया जाएगा। दरअसल 23 अगस्त को सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को और रेल एसएसपी को एक पत्र गया था जिसमें वैसे पुलिसकर्मियों के कामकाज की समीक्षा की बात कही गई थी जिनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है और वे शारीरिक रूप से फिट नहीं है।
राजधानी पटना में एक बार फिर से एएनएम ने स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के आवास का घेराव किया। मौके पर मौजूद एएनएम ने स्वास्थ्य मंत्री के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की और साथ ही उनके कई आरोप भी लगाए। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया था कि उन्हें समान काम के बदले समान वेतन मिलेगा, जो कि आज तक पूरा नहीं हो सका। उन्हें घर चलाने में काफ़ी परेशानी हो रही है। दरअसल बड़ी संख्या में एएनएम स्वास्थ्य मंत्री के आवास पर पहुंच गई और नौकरी को नियमित करने की मांग करने लगी। एएनएम का कहना था कि वो दिन रात लोगों की सेवा में लगे रहते, लेकिन अब तक उनकी नौकरी नियमित नहीं की गई। साथ ही मानदेय भी सही समय पर नहीं दिया जाता है। इसी के आलोक में उन्होंने समान काम के बदले समान वेतन की मांग भी रखी थी। वहीं अगली बड़ी खबर, पटना एयरपोर्ट से फ्लाइट का नया शेड्यूल जारी कर दिया गया। अब आपको पटना से कई शहरों के लिए सीधी उड़ान मिलेगी। कोरोना काल के बीच पटना एयरपोर्ट ने 33 जोड़ी फ्लाइट का नया शेड्यूल जारी कर दिया है। यह नया शेड्यूल 24 अक्टूबर तक प्रभावी रहेगा। अब तक 29 जोड़ी फ्लाइट का ऑपरेशन किया जा रहा था। अब नए शेड्यूल में कई अन्य शहरों के लिए भी सीधी उड़ान कर दी गई है। पटना से लखनऊ, वाराणसी, गुवाहाटी और अमृतसर के लिए सीधी उड़ान के लिए एक एक फ्लाइट का शेड्यूल रखा गया है। हालांकि नए शेड्यूल में अभी रांची के लिए कोई भी सीधी फ्लाइट नहीं रखी गई है। दिल्ली के लिए 12 फ्लाइट थी जो शनिवार को घटकर 11 हो गई। स्पाइस ने रात के वक्त दिल्ली के लिए अपनी एक फ्लाइट सेवा को बंद कर दिया है। कोलकाता के लिए फ्लाइट की संख्या दो से बढ़कर तीन हो गई है। वहीं अगली खबर, भोजपुरी स्टार अक्षरा सिंह ने अपने जन्मदिन पर एक बच्चे की एजुकेशन की जिम्मेवारी उठाई। अक्षरा ने अपने जन्मदिन पर वैशाली जिले के राजापाकर प्रखंड के बिरना लखन सेन गांव के एक बच्चे की शिक्षा दीक्षा का जिम्मेदारी का उठाने का फैसला किया है। इसके लिए वे इस बच्चे को हर महीने पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद करती रहेगी। अक्षरा ने इसी बच्चे के साथ केक भी काटा। मौके पर समाज सेवी विकास सिंह और गांव के अन्य लोग भी शामिल थे। वहीं अगली खबर, राज्य के बेरोजगारों के लिए अच्छी खबर आई है। बिस्कोमान ने 275 पदों के लिए बहाली निकाली है। इसमें अकाउंट ऑफिसर से लेकर सेल्समैन तक के पद शामिल है। बिस्कोमान में अकाउंट्स ऑफिसर के एक पद, मार्केटिंग ऑफिसर के 20 पद, असिस्टेंट गोदाम प्रबंधक के 88 पद, कंप्यूटर ऑपरेटर के पाँच पद और सेल्समैन के 142 पदों पर बहाली होगी। वहीं 2 सितंबर से 28 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन जमा लिए जाएंगे। एसटी, एससी, महिला और विकलांग अभ्यर्थियों से 500 और अन्य से 1000 आवेदन के शुल्क लिए जाएंगे। अगली खबर, पप्पू यादव ने चिराग पासवान और जीतन राम मांझी को साथ मिलकर चुनाव लड़ने का आमंत्रण दिया। कहा, जनता एक नया विकल्प चाहती है। मुजफ्फरपुर पहुंचे जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने निजी होटल में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। कार्यकर्ताओं ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की।
इस दौरान जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने कहा कि लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतन राम मांझी को साथ मिलकर चुनाव लड़ने का आमंत्रण दिया है। उन्होंने कहा कि बिहार की जनता एक नया विकल्प चाहती है, इसलिए मैं चिराग पासवान और जीतन राम मांझी से आग्रह करता हूं कि वे हमारे साथ आएं और मिलकर चुनाव लड़ें। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार की बड़ी खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को ज़रूर सब्सक्राइब करें।